Sidhu, क्या बार बार इमरान हुसैन, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद करते हो, आपके बड़े भाई हैं। मैं अपील करता हूं, मैं Sidhu के खिलाफ मैं धरना दूंगा और Sidhu को इस देश से देश निकाला होना चाहिए और उसको पाकिस्तान में उसकी फैमिली को शिफ्ट करना चाहिए। मेरी पर्सनल तमन्ना है, मैं अपने प्रधानमंत्री को बब्बर शेर मानता हूं और जब बब्बर शेर दहाड़ता है ना तो ये चूहे खुद बिल में घुस जाते हैं। इसी तरह Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी और ये जितने भी हैं सब अपने बिलों में घुसे हैं। अगर उनको कोई मुद्दा, मुद्दा नहीं मिलता है, क्योंकि ये देश की पक्ष का मुद्दा है। और पाकिस्तान पे जवाब दीजिए ना राहुल जी, आपका एमएलए, आपका पूर्व उप मुख्यमंत्री Sidhu साहब, आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बोल रहे हैं कि पाकिस्तान इमरान खान मेरा भाई है। अब आप क्यों बिल में घुस गए हैं? बिल से बाहर आइए और बब्बर शेर का मुकाबला कीजिए। आपके पास कोई लीडर नहीं है, ये सिर्फ पब्लिसिटी टीआरपी के लिए ये लोग ऐसा कर रहे हैं। संस्कृति कैसे एक है, मैं पूछना चाहता हूं Sidhu जी, आप आइए मेरे साथ बैठिए प्रेस कॉन्फ्रेंस। Sidhu जी, मैं बहुत अच्छे से आपको जानता हूं। एक जमाने में आप हमारे देश के प्रधानमंत्री के नारे लगाते थे, हमारे प्रधानमंत्री की देन है आपको ये पहचान, narendra modi जी की पहचान देन है। और आज आप कहते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की रणनीति है कि पाकिस्तान को आतंकवाद फैलाना पसंद है। क्या आप कहते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में आतंकवाद? मुझे तो लगता है आप ISI के एजेंट है। हो सकता है कि आप पाकिस्तान के लोगों को हिंदुस्तान में लाने का काम कर रहे हो और हमारे देश में अशांति फैलाने का काम Sidhu या Congress कर रही हो।
पंजाब में विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं, उससे पहले पंजाब यानी कि पंजाब गवर्नमेंट से ही आने वाले Navjot Singh Sidhu की तरफ से बड़ा बयान सामने आया है। इमरान खान को अपना बड़ा भाई बता रहे हैं Navjot Singh Sidhu. क्या कहेंगे शकील जी?
देखिए, कभी ये बाजवा को जाकर के गले लगाते हैं और कभी ये आ, मतलब जो है अब पाकिस्तान जाकर के ये कह रहे हैं कि मतलब इमरान खान इनका बड़ा भाई है। तो Sidhu जी, मैं आपको कहता हूं कि आपको ऊपर तो हिंदुस्तान में आना ही बैन लगना चाहिए। और आपको अगर इतना ही पाकिस्तान से प्यार है तो आप पाकिस्तान क्यों नहीं ले जाते अपनी फैमिली को? खाते आप हिंदुस्तान का, रहते आप हिंदुस्तान में हैं और गुणगान आप गाते हैं मतलब जो है पाकिस्तान के। और पाकिस्तान के ये क्रिकेट की पिच नहीं है, ये राजनीतिक पिच है। और ये यहाँ पे देश का प्रधानमंत्री माननीय श्री narendra modi जी हैं, ना कि आपके घर की जागीर है कि आप जाएं पाकिस्तान जाएं तो पाकिस्तान के गुणगान गाएं, कभी आप भाजपा को गले लगा लें, कभी आप जो है मतलब इमरान खान आपका बड़ा भाई हो जाता है। तो आप इंडिया में क्या कर रहे हैं? आप हमारे देश में आतंकवाद फैलाने का काम तो नहीं कर रहे? क्योंकि ऐसे ही मणिशंकर अय्यर साहब ने जाकर के कहा था कि हमें पाकिस्तान से मोदी जी को हराने की मदद चाहिए। आपको पाकिस्तान से ही क्यों मदद चाहिए, मुझे बताइए? क्या पाकिस्तान हमारा बिगाड़ेगा? जितने पूरे पाकिस्तान में मुसलमान हैं उतने हमारी एक विधानसभा में मुसलमान हैं और हम सारे मुसलमान narendra modi के साथ हैं, कंधे से कंधा मिलाकर हम narendra modi का सपोर्ट करते हैं। और हम हर आप जैसे देशद्रोह को भगाने के लिए हम narendra modi जी से और Amit shah जी से अपील करते हैं कि ऐसे देशद्रोह पे मुकदमा करा जाए, Sidhu पे देशद्रोह का मुकदमा लगाया जाए और इन कांग्रेसियों को आने वाले विधानसभा चुनाव में इनकी जमानत तक जब्त होंगी, इनकी सरकार तो क्या, इनकी जमानत जब्त होंगी।
एक तरफ बड़ा भाई बता रहे हैं Navjot Singh Sidhu, तो वहीं दूसरी तरफ कह रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान की संस्कृति एक है।
हमारी संस्कृति कैसे एक है, मैं पूछना चाहता हूं Sidhu जी, आप आइए मेरे साथ बैठिए प्रेस कॉन्फ्रेंस। Sidhu जी, मैं बहुत अच्छे से आपको जानता हूं। एक जमाने में आप हमारे देश के प्रधानमंत्री के नारे लगाते थे, हमारे प्रधानमंत्री की देन है आपको ये पहचान, narendra modi जी की पहचान देन है। और आज आप कहते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान की रणनीति है कि पाकिस्तान को आतंकवाद फैलाना पसंद है। क्या आप कहते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में आतंकवाद? मुझे तो लगता है आप ISI के एजेंट है। हो सकता है कि आप पाकिस्तान के लोगों को हिंदुस्तान में लाने का काम कर रहे हो और हमारे देश में अशांति फैलाने का काम Sidhu या Congress कर रही हो।
Congress जो, Congress का जो जनाधार अब पूरे के पूरे देश से खो चुका है, अपना जनाधार वापस लाने के लिए पाकिस्तान से हमेशा मदद मांगना या फिर प्रधानमंत्री जो, अ, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान या फिर जो उनके कमांडर हैं बाजवा को रिश्तेदार बताने से क्या Congress को अपनी खोई हुई सत्ता मिल जाएगी?
देखिए, ये देश के साथ गद्दारी है। हम रहते हिंदुस्तान में हैं, हम हिंदुस्तान का खाते हैं, हमें हिंदुस्तान का मतलब किस गुरु ग्रंथ में लिखा है, किस कुरान में, किस गीता में लिखा है? मैं पूछना चाहता हूं Sidhu से और पूरे कांग्रेसियों से कि हम रहते हिंदुस्तान में, खाते हम हिंदुस्तान का है, नमक हम अपने हिंदुस्तान का खाते हैं, और गुणगान आप बजाय देश के प्रधानमंत्री narendra modi जी के करने के आप पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के करते हैं। आपको शर्म आनी चाहिए। हमारे देश का प्रधानमंत्री, जो प्रधानमंत्री होता है वो किसी पार्टी का प्रधानमंत्री नहीं होता, पूरे देश का प्रधानमंत्री होता है। अगर आपको फंड मिलता है तो हमारे प्रधानमंत्री राहत कोष से फंड मिलता है आपके पंजाब में लगाने के लिए, तब आपको प्रधानमंत्री जी की याद नहीं आती, तब आपको इमरान की याद नहीं आती कि आप जाइए इमरान से फंड लीजिए। अरे किस भिखारी देश की बात कर रहे हैं। मैं पूरी यूएनआई से कहना चाहता हूं, पूरे हिंदुस्तानी, पूरे वर्ल्ड से कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान को आतंकवादी देश घोषित करना चाहिए और पाकिस्तान पे जो भी, चाहे कांग्रेसी हो चाहे कोई भी दल का नेता हो, जो पाकिस्तान के फेवर ले उस पे तुरंत देशद्रोह का मुकदमा लगा करके अंदर करना चाहिए, चाहे वो राजनेता हो चाहे कोई भी आदमी हो।
एक तरफ पाकिस्तान प्रेम दिखा रहे हैं Congress के नेता, तो वहीं दूसरी तरफ 26 तारीख को, 26 जनवरी को उपद्रव मचाने वाले जिस तरीके से किसान के भेष में, यानी कि अपने आप को एक तरफ किसान बोलते हैं और दूसरी तरफ जिस तरीके से खालिस्तानी मूवमेंट को चलाने की कोशिश की गई, उन्हीं के लिए कि पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कहा जा रहा है कि जिन लोगों के ऊपर केस हुआ है दिल्ली में, उन लोगों को दो-दो लाख रुपए देगी पंजाब की सरकार।
देखिए, ये मैं, अ, सीएम साहब को सलाह देना चाहता हूं कि आपको शर्म आनी चाहिए कि लाल किले पे जहां पे देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति तिरंगा लहरा करके देश को संबोधित करते हैं, वहीं पे आपने एक समाज का झंडा लहरा, लहरा करके इस देश को बदनाम किया है। इस देश को आपको माफी मांगनी चाहिए। सिर्फ एक चंद वोटों के खातिर आप चाहते हो कि विधानसभा चुनाव जीतने के खातिर सिर्फ किसानों को दो-दो लाख रुपया दें, बड़ी शर्म की बात है। लेकिन उसके बाद भी मैं आपको चेतावनी देना चाहता हूं, आपके हालात बताना चाहता हूं कि आप Congress वापस सत्ता में कभी नहीं आएगी जब तक narendra modi जैसे बब्बर शेर इस हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं।
narendra modi और आप जैसे चूहे इसी तरह के काम करेंगे, पैसों का लालच देंगे, कभी पाकिस्तान का गुणगान करेंगे, कभी कुछ करेंगे। लेकिन मैं अपने बब्बर शेर माननीय प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी को सल्यूट करता हूं, जिनके डर से आप पाकिस्तान के गुण गाते हो। लेकिन मैं साथ ही साथ प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूं कि अब इन जैसे Sidhu जैसे देशद्रोह पर और इन जितने भी गुणगान मणिशंकर अय्यर जैसे गुणगान करते हैं, इनको तुरंत देशद्रोह का मुकदमा लगाकर इस देश से निकालना चाहिए।
लगातार जिस तरीके से खालिस्तानी मूवमेंट को चलाने का प्रयास देश में किया जा रहा है, Congress उन लोगों को सपोर्ट करके आखिरकार क्या जाहिर करना चाहती है?
देखिए, खालिस्तान या पाकिस्तान अपने दिमाग से निकाल दें कि हिंदुस्तान को वो कुछ बिगाड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे देश के बब्बर शेर, हमारे देश के तेजस्वी प्रधानमंत्री narendra modi जी, Amit shah गृह मंत्री जी, ऐसे हिं-, ऐसे शेर बैठे हैं कि इनको भगा भगा करके हम लोग, उनकी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें आदेश करने की ज़रूरत है। हम हज़ारों मुसलमान, हज़ारों मुसलमान पाकिस्तान के खिलाफ हैं। और मैं फिर एक बात अपनी बात दोहराना चाहता हूं कि जितने पूरे पाकिस्तान के अंदर मुसलमान हैं, उतनी हमारी एक विधानसभा के अंदर मुसलमान हैं। हम जब मर्जी और हम सभी मुसलमान अपने देश से प्यार करते हैं, अपने देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री narendra modi से प्यार करते हैं, अपने देश से प्यार करते हैं, Amit shah गृह मंत्री जी से प्यार करते हैं। और मैं नारा लगाता हूं, narendra modi जिंदाबाद जिंदाबाद, जिसमें दम है मुझे रोक करके दिखाए। और क्या तू बार बार इमरान और Sidhu, क्या बार बार इमरान हुसैन इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद करते हो, आपके बड़े भाई हैं। मैं अपील करता हूं, मैं Sidhu के खिलाफ मैं धरना दूंगा और Sidhu को इस देश से देश निकाला होना चाहिए और उसको पाकिस्तान में उसकी फैमिली को शिफ्ट करना चाहिए।
2022 में विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं। पंजाब में जिस तरीके से पाकिस्तान को सपोर्ट किया जा रहा है और लगातार ये भी चीज़ें खबरें आ रही हैं कि अब अरविंदर यानी कि अमरिंदर जो कि कब पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, क्या उनके सामने किस तरीके के समीकरण रहने वाले हैं विधानसभा में?
देखिए, अ, कैप्टन अमरिंदर जी बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं जितना उनको पर्सनली जानता हूं, मैं बचपन से उन्हें पर्सनली जानता हूं। और captain amarinder singh जी एक सुलझे हुए नेता थे, जिन, जिस Congress ने कैप्टन अमरिंदर जैसे इंसान की कदर नहीं की। और आज मैं खुले मंच से कहना चाहता हूं, कैप्टन जी आप आइए, माननीय narendra modi जी का साथ दीजिए, पंजाब में सरकार बनाइए और आपको सरकार बनाएं और हमारे देश के बब्बर शेर माननीय श्री narendra modi जी का साथ देना चाहिए। और Congress ने आपकी कोई कदर नहीं की। Congress ने इसलिए कदर नहीं करी कि उनको कदर आती नहीं है। आज वो सत्ता क्यों छीनी उनसे? क्योंकि उन्होंने मुसलमानों के साथ धोखा किया, उन्होंने सिखों के साथ धोखा किया, उन्होंने ईसाइयों के साथ धोखा किया, उन्होंने हर किसी के साथ धोखा किया। आज उनके पास कोई कद्दावर नेता नहीं है, सिर्फ वो अपने गलत बयान देते हैं, पाकिस्तान के पक्ष में बयान देते हैं, आलू की फैक्ट्री के पक्ष में बयान देते हैं। ऐसे ऐसे नेता उनके पास है, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं। अपने captain amarinder singh जी को बधाई देता हूं और साथ के साथ मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूं कि वो आएँ और हमारे माननीय narendra modi जी को सपोर्ट करें। और हम आपको विश्वास दिलाते हैं, जो Congress ने आपको सम्मान नहीं दिया, Congress ने मान नहीं दिया, वो Congress की जगह हमारे देश के प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी आपको मान भी देंगे, सम्मान भी देंगे, इज्जत भी देंगे और आपकी कदर भी करेंगे। ये मैं आपसे वादा करता हूँ।
शकील जी, आप इस तरीके, इस चीज को किस तरीके से देखते हैं कि जहां पर एक तरफ Congress के तमाम नेताओं की तरफ से कहा जाता है, चाहे फिर वो पंजाब के मुख्यमंत्री charanjit singh channi हो या फिर तमाम और नेता हो, जब केंद्र सरकार की तरफ से, गृह मंत्रालय की तरफ से बीएसएफ की पावर को बढ़ा दिया गया, जो दायरा है बीएसएफ की पावर का उसे 50 किलोमीटर कर दिया गया, उसको लेकर पंजाब की सरकार बोलती है कि पंजाबियों की आज़ादी छीनने के लिए सारी चीजें की जा रही हैं, बीएसएफ की पावर को क्यों बढ़ाया जा रहा है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान को सपोर्ट करती है। किस तरीके से देखते हैं दोनों चीजों को?
देखिए, मैं तो चाहता हूं कि और सुरक्षा बढ़ाई जाए और बीएसएफ को पावर देके मैं देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि इनका कोई भरोसा नहीं है, चाहे चन्नी हो, चाहे Sidhu हो, चाहे छन्नी हो, इनका कोई भरोसा नहीं है कब ये पाकिस्तानी घुसपैठियों को हमारे, अ, हिंदुस्तान में घुसा दें। और बहुत ही अच्छा निर्णय है ये जो बीएसएफ को कमान दी गई है। और अच्छे, अ, मैं तो चाहता हूं कि और सुरक्षा बढ़ाई जाए, क्योंकि इलेक्शन जीतने के लिए सांप्रदायिकता भी फैला सकते हैं, ये कुछ भी करा सकते हैं। जब ये पाकिस्तान के खुलेआम, अ, गुणगान गा रहे हैं, पाकिस्तान के, अ, मतलब जो है ये सपोर्ट कर रहे हैं, बड़ा भाई बता रहे हैं, कभी बाजवा के गले लगते हैं, कभी ये, अ, कहते हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद है और पाकिस्तान का दिल खोल के स्वागत है। तो बहुत अच्छा किया देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने, बीएसएफ की सुरक्षा बढ़ाई जाए। मैं कहता हूँ इससे ज़्यादा अगर कोई सुरक्षा हो तो वो भी पंजाब में लगाई जाए। मुझे आशंका है, मैं Shakeel Saifi, chairman of the world peace harmony, मुझे पूरी आशंका है कि ये पंजाब के चुनाव के लिए Sidhu जी और चन्नी साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं कहीं घुसपैठिए ना अंदर घुसपैठ करें और हमारे देश की हम आबो हवा को ख़राब ना करें।
बीएसएफ को लेकर जवान, बीएसएफ को लेकर लगातार बयानबाजी Congress की तरफ से होती है, दूसरी तरफ पाकिस्तान को बड़ा भाई बताया जाता है, पर इसको लेकर लगातार ट्विटर पर एक्टिव रहने वाले Rahul Gandhi, जो पीएम narendra modi के लिए हर दूसरे दिन ट्वीट करते हैं, इस बात को लेकर अभी तक कुछ बयानबाजी नहीं आई है sonia gandhi, Rahul Gandhi और प्रियंका वाड्रा की तरफ से।
देखिए, आ, हमारे, मैं बब्बर शेर कहता हूँ, मेरी पर्सनल तमन्ना है, मैं अपने प्रधानमंत्री को बब्बर शेर मानता हूँ। और जब बब्बर शेर दहाड़ता है ना तो ये चूहे खुद बिल में घुस जाते हैं। इसी तरह Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी और ये जितने भी हैं सब अपने बिलों में घुसे हैं। अगर उनको कोई मुद्दा, मुद्दा नहीं मिलता है, क्योंकि ये देश की पक्ष का मुद्दा है। और पाकिस्तान पे जवाब दीजिए ना राहुल जी, आपका एमएलए, आपका पूर्व उप मुख्यमंत्री Sidhu साहब, आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बोल रहे हैं कि पाकिस्तान इमरान खान मेरा भाई है। अब आप क्यों बिल में घुस गए हैं? बिल से बाहर आइए और बब्बर शेर का मुकाबला कीजिए। आपके पास कोई लीडर नहीं है, ये सिर्फ पब्लिसिटी टीआरपी के लिए ये लोग ऐसा कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद शकील जी।